नमस्कार दोस्तों, Defence Show में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, क्या भारतीय UAV पाकिस्तान ने मार गिराया है और ये क्या कर रहा था यहां पर, पाकिस्तान के लोग क्या कह रहे हैं इसको लेकर, ये सारी बातें जानते हैं। वीडियो में बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। ऐसी ही लेटेस्ट खबरें मैं आपके लिए लाता रहता हूं DEFENCE में, GEOPLOITICS में, तो सब्सक्राइब जरूर कर लो, ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस आपको मिलती रहेंगी। नाउ आगे बढ़ने से पहले एक क्वेश्चन भी कर लेते हैं। जो हमारा डीआरडीओ है, defence research and development organisation है, इसके हेडक्वार्टर्स, हेड ऑफिस कहां पर है, किस शहर में है? अगर आपको पता है तो आप comment करके बताओ comment सेक्शन में। जिसका सही आंसर होगा उसको मैं पिन कर दूंगा ताकि बाकी लोगों को पता चल पाए। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों, एलओसी पर यानी कि लाइन ऑफ कंट्रोल पर, जो भारत और पाकिस्तान के बीच का बॉर्डर है, यहां पर हर समय तनाव रहता है, ये तो आपको पता ही है। ये दुनिया भर के सबसे ज्यादा तनाव वाले इलाके में से एक है। यहां पर कई सारे हमारे सैनिक शहीद हो जाते हैं, हम कई आतंकियों को भी यहां पर गन डाउन कर देते हैं, तो काफी वल्नरेबल इलाकों में से एक है ये। नाउ यहां पर मैंने आपको पहले ही बताया कि समय समय पर पाकिस्तानी ड्रोन्स घुसपैठ करते रहते हैं और ड्रग्स और हथियार वगैरह की इलीगल सप्लाई ये लोग करते हैं पंजाब बॉर्डर और कश्मीर में जहां पर। और इससे पहले भी मैंने आपको बताया था कि कुछ दो हफ्ते पहले के आसपास बीएसएफ ने पाकिस्तान का एक ड्रोन मार गिराया था पंजाब में और कश्मीर में भी फायरिंग हुई थी। तो तब हमने डिस्कस किया था कि किस तरह से हम एक एंटी ड्रोन सिस्टम अफोर्डेबल और बिल्कुल किफायती रूप से एकदम सटीक ड्रोन्स को मार गिराने वाला डेवलप कर सकते हैं। और आप में से किसी एक बंदे ने उसमें comment किया था कि जो टैक्टिक ये लोग आजमा रहे हैं ना, पाकिस्तानी आजमा रहे हैं, जैसे ये ड्रोन्स भेज देते हैं इंडिया की ओर को, तो थोड़ा सा खर्चा करो और इन पर इसी तरह के ड्रोन्स जो हैं इन पर उल्टा भेज मारो। तो मुझे लगता है कि इंडियन आर्मी ने उस बंदे का comment पढ़ लिया भाई, क्योंकि खबर तो कुछ ऐसी ही निकल कर आ रही है। नाउ पाकिस्तान कह रहा है कि इन्होंने भारत का एक ड्रोन शूट डाउन किया है। हालांकि इंडिया में इससे कोई ज्यादा न्यूज नहीं बन रही है, लेकिन पाकिस्तान के मेन स्ट्रीम चैनल्स इसके पीछे पड़ गए हैं। देखो, पाकिस्तान के ड्रोन्स इंडिया में तो आते ही रहते हैं, ये तो खैर नॉर्मली हो गया है, लेकिन इंडिया के ड्रोन्स पाकिस्तान में जाते हैं तो पाकिस्तान का मीडिया बहुत ज्यादा बड़ी न्यूज बना देता है। इनके बड़े-बड़े मीडिया आउटलेट्स इसे रिपोर्ट कर रहे हैं। इसके अलावा प्राइम टाइम डिबेट शोज जो होते हैं ना, वो इसी खबर पर हो रहे हैं। तो पाकिस्तान में एक बहुत बड़ा मुद्दा बना इसमें जब ये न्यूज सामने आई। नाउ आप आर्टिकल देख रहे हो कि पाकिस्तान का कहना है कि इन्होंने एक ड्रोन मार गिराया है जो कि ये कह रहे हैं कि भारत से आया हुआ था। नाउ यहां पर कई लोग ये भी कहते हैं कि भाई जो मैं फोटोज दिखाता हूं वो पुरानी है, ये उस ड्रोन की नहीं है जो मार गिराया है। तो देखो भाई, ये जो फोटोज है ये खाली डिमॉन्स्ट्रेशन के लिए है और ऑफ कोर्स ये पुरानी ही है। मैं कोई पाकिस्तान में जाकर फोटो खींचकर तो लाऊंगा नहीं भाई, ऑफ कोर्स मैं आपको पुरानी ही फोटोज दिखाता हूं, बाकी जो नई फोटोज आती हैं सामने उनको भी अटैच कर देता हूं। लेकिन अब सारी की सारी फोटोज उसी ड्रोन की हो ऐसा तो पॉसिबल नहीं है। अगर कभी पर्सनली मौका मिलेगा मुझे पाकिस्तान में जाकर रिपोर्टिंग करने का तो फोटो खींच कर आपको पर्सनली सेंड कर दूंगा।
कर रहा है, रोक लेना यार भाई, उधर से निकल, गाड़ी निकल जाएगी। कराची से अंदरून मुल्क लोग अपनों में, यार बड़ा बेगैरत आदमी है, उधर से निकल जाना भाई।
कराची से अंदरून।
तो ये कह रहे हैं कि भारत ने एक ड्रोन भेजा था, बेसिकली एक क्वाडकॉप्टर था जो नॉर्मल अपने फोटोग्राफी वीडियोग्राफी के ड्रोन के ड्रोन होते हैं, उसी तरह का एक ड्रोन काफी ठीक ठाक कैमरा इसमें होता है और आप इससे अच्छी खासी फुटेज देख सकते हो किसी भी जगह की। और इस तरह के ड्रोन आराम से भारत में पचास हजार से डेढ़ लाख रुपए के आसपास मिल जाते हैं। एक घंटे से लेकर डेढ़ घंटे के आसपास इनका बैटरी बैकअप होता है। तो इसी तरह का एक क्वाडकॉप्टर ड्रोन इन्होंने मार गिराया है। अब हो सकता है कि जैसा ये कह रहे हो इंडियन आर्मी ने इसे भेजा था, तो हो सकता है ये पॉसिबल है, लेकिन इंडियन आर्मी ने इस पर कोई क्लैरिफिकेशन नहीं दिया है, तो मैं पुष्टि तो नहीं करूंगा कि ये इंडियन आर्मी ने ही भेजा था। और ये भी हो सकता है कि किसी का पर्सनल ड्रोन हो, पाकिस्तानी टेरिटरी में चले गया हो और इन्होंने बड़ा चढ़ाकर इसे बता दिया हो, लेकिन ज्यादा पॉसिबिलिटीज ये है कि ये इंडियन आर्मी का ही ड्रोन हो, क्योंकि बॉर्डर पर इस तरह के ड्रोन्स अलाउड नहीं है वैसे भी, और क्योंकि पाकिस्तान लंबे समय से सेम चीज करता आ रहा है, तो हो सकता है कि इंडियन आर्मी ने इनका प्लान रिवर्स करके इन्हीं के मुंह पे दे मारा हो। बट पाकिस्तान तो पक्के रूप से ये कह रहा है कि ये एक जासूसी स्पाई ड्रोन था और इन्होंने मार गिराया ऐसे ड्रोन को। नाउ ऐसे ड्रोन तो ना भारत में हम हर महीने चार गिराते हैं। जी हाँ, अगर आप भारत की साइड की बात करते हो तो भारत में महीने में कम से कम चार या पांच बार इस तरह के इंसिडेंट हमें देखने को मिलते हैं बॉर्डर एरियाज में। तो आप क्या कहना चाहोगे इस पे? क्या आपको लगता है कि भारत ने ये जासूसी के लिए भेजा था? और अगर भेजा था तो क्या भारत के पास कोई अच्छे इक्विपमेंट्स नहीं है जो ये छोटा मोटा ड्रोन भेज दिया जासूसी के लिए? अगर जासूसी करनी होती हमें तो डेडिकेटेड कोई अच्छा बड़ा ड्रोन भेजते ना। तो बताओ आप क्या कहते हो इस पर, comment सेक्शन में लिखो ना। और ऐसी ही लेटेस्ट खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करो। जय हिंद, वंदे मातरम।